हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों, भर्ती परीक्षा के ऊपर फिर से बवाल खड़ा हो गया है, फिर से प्रश्न के उत्तरों पर विवाद खड़ा हो गया है। और दोस्तों, कौन सी भर्ती में कैसा विवाद खड़ा हुआ है, उसके ऊपर क्या कुछ एक्शन लिया जा रहा है, वो अपने आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल लास्ट तक देखना, ठीक है। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम व्यर्थ नहीं करेंगे, फटाफट टॉपिक की बात करते हैं। देखो, विवादित प्रश्न उत्तर मामला तृतीय श्रेणी शिक्षक लेवल प्रथम भर्ती 2022, जो 2022 की पेंडिंग भर्ती थी, उसके अंदर प्रश्नों के उत्तर को लेकर के विवाद खड़ा हो गया है। विवादित प्रश्न उत्तर मामला कमेटी जांच रिपोर्ट पेश करें। हाईकोर्ट ने तृतीय श्रेणी शिक्षक लेवल प्रथम भर्ती 2022 के विवादित प्रश्न उत्तर मामले में सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी को विवादित प्रश्न उत्तरों का परीक्षण कर जांच रिपोर्ट उनतीस सितंबर तक अदालत में पेश करने का निर्णय दिया है। एक्चुअल में हुआ था क्या था दोस्तों कि स्टूडेंट ने जो है याचिका दायर की थी कि भाई जो हमने आंसर लगाए हैं वो सही है, लेकिन आंसर की के हिसाब से वो प्रश्न जो है वो गलत बताए गए हैं। तो उसको लेकर के हाईकोर्ट ने एक्सपर्ट कमेटी, जो सब्जेक्ट्स के एक्सपर्ट होते हैं, उनकी कमेटी बिठा करके कहा है कि उनतीस सितंबर तक जो है उन्हें फैसला देना पड़ेगा, जो भी आंसर है वो सबमिट करने पड़ेंगे राजस्थान हाईकोर्ट के अंदर। उसके बाद राजस्थान हाईकोर्ट क्या इस पे फैसला लेगा। जस्टिस सुदेश बंसल ने यह आदेश प्रियंका शर्मा और अन्य की याचिकाओं पर दिया। अदालत ने एक्सपर्ट कमेटी को कहा कि वह एनसीईआरटी व बोर्ड की किताबों के आधार पर विवादित प्रश्न उत्तरों का परीक्षण कर अपनी रिपोर्ट पेश करें। क्योंकि दोस्तों, हर बार, बहुत सी बार ऐसा ही होता है कि मतलब कोई विद्यार्थी किसी बुक से पढ़ रहा है, कोई विद्यार्थी किसी बुक से पढ़ रहा है, और उसके बाद होता है कि बोर्ड किसी को सही मान रहा है, किसी को गलत मान रहा है, तो उस हिसाब से, ठीक है ना, तो इसके लिए उन्होंने याचिका दायर की थी। अभ्यर्थियों ने याचिकाओं में कहा था कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने 2022 में तृतीय श्रेणी शिक्षक के 21,000 पदों की भर्ती निकाली थी। बोर्ड ने लिखित परीक्षा के बाद प्रारंभिक उत्तर कुंजी जारी कर अभ्यर्थियों से आपत्तियां बताने के लिए कहा। इस प्रारंभिक उत्तर कुंजी में प्रार्थियों के प्रश्नों के जवाब सही थे, लेकिन बोर्ड ने एक्सपर्ट कमेटी बनाकर कई सवालों के जवाब डिलीट कर दिए और कुछ के उत्तरों में बदलाव कर उत्तर कुंजी जारी कर दी। मतलब कि विद्यार्थियों का कहना है कि वो सब कुछ सही था, लेकिन उत्तर कुंजी डिलीट की, उत्तर कुंजी चेंज की गई है बोर्ड के द्वारा, जिसमें कि उन्हें डाउट था, ठीक है। इसे हाईकोर्ट में चुनौती देते हुए कमेटी ने विवादित प्रश्नों की जांच के दौरान राज्य सरकार और मान्यता प्राप्त संस्थाओं की किताबों के बजाय निजी पब्लिशर और पीजी स्तर की किताबों को आधार बनाया है। मतलब विद्यार्थियों का ये कहना है याचिका के अंदर कि जैसे मान लो एनसीईआरटी है या फिर स्टैंडर्ड बुक्स है, जो कि अच्छी लेवल की बुक्स हैं, उनको आधार नहीं माना, सिर्फ लोकल पब्लिशर्स की बुक को आधार मान के आंसर को सही और गलत कर दिया।
कमेटी की रिपोर्ट सही नहीं है, ऐसे में एनसीईआरटी और बोर्ड की किताबों के अनुसार ही विवादित प्रश्नों व उत्तरों का परीक्षण किया जाना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल यही होना चाहिए, क्योंकि जो एनसीईआरटी और जो स्टैंडर्ड की बुक्स है ना उसके हिसाब से करो, क्योंकि विद्यार्थी कई स्टैंडर्ड की बुक्स से तैयारी करते हैं, ठीक है ना। तो आप लोकल पब्लिशर की वजह से लोकल पब्लिशर के आंसर को आधार मान करके आंसर की जारी नहीं कर सकते, ये बहुत बड़ा बवाल खड़ा करने वाला मामला हो सकता है, ठीक है ना। तो दोस्तों ये था आज का अपडेट। बाकी अब देखते हैं कि उनतीस सितंबर से पहले पहले क्या कुछ अपडेट आएगा, क्या कुछ हाई कोर्ट के अंदर सबमिट किया जाएगा एक्सपर्ट्स कमेटी के द्वारा, उसके बाद इसका कुछ हो सकता है इस भर्ती का। तब तक ये भर्ती होल्ड पे रहेगी जब तक हाई कोर्ट का फैसला नहीं आ जाता, ठीक है ना। तो दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट और प्यारा सा अपडेट। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया तो वीडियो को like, share, subscribe and comment जरूर करें। और दोस्तों जो लोग गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट आप लोग वहाँ से वीडियोस देख सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, लव यू ऑल।